Hello friends, welcome to hemanshi's world.
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल के समोसे। आज हम मिनी समोसा बनाने वाले हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा क्रंची, कुरकुरा और टेस्टी। इसका मसाला भी बहुत ही बढ़िया है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे आपका बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बिल्कुल हलवाई स्टाइल का कुरकुरा samosa हर बार बनके तैयार होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी, let's start it. तो फ्रेंड्स, ये मिनी समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे जो है समोसे का डो बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दो कप के करीब मैदा ले रही हूँ। आप चाहो तो एक कप मैदा और एक कप आटा भी ले सकते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे देखिए नमक डाल रही हूँ इसके अंदर स्वाद अनुसार। और यहाँ पे मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच के करीब अजवाइन के दाने। इससे जो टेस्ट है समोसे में वो बहुत अच्छा आएगा। इसको क्रश करके डाल दिया है। इसके बाद इसके अंदर चार चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ ऑयल। आप चाहें तो ऑयल की जगह फ्रेंड्स घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करना जो है डो के अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से ज़रूरी है, क्योंकि इसी से जो है आपका samosa क्रंची बनेगा। डो के अंदर जो मोयन है वो अच्छा होना ज़रूरी है। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के लिए हाथों में इस तरीके से मैं मसल रही हूँ और ये एक सार हो जाना चाहिए, इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मिक्स कर लिया है मैंने और अब इस तरीके से मैं बांध के चेक कर लेती हूँ। ये देखिए, अगर ये एक साथ बंध रहा है तो इसका मतलब जो डो है इसके अंदर हमने मोयन अच्छे से डाल दिया है। अब इसके बाद इसको हम जो है नॉर्मल टेम्परेचर वाले पानी से गूंथ लेंगे।
और फ्रेंड्स, इसका हमें जो है सेमी टाइट सा डो बनाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट डो नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा टाइट डो भी नहीं बनाना है हमें इसका। तो ये देखिए डो बनके तैयार हो गया है, देखिए। और इसके बाद इस पर थोड़ा सा हम ऑयल लगा देंगे और एक बार अच्छे से मसल के इसको हम रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे कम से कम आधा घंटे के लिए। आधा घंटा इसको रेस्ट देना ज़रूरी है ताकि जो ये डो है ये लचीला हो जाए। तो इसको हम ढक के रख देते हैं। तो चलिए अभी हम मसाला बना लेते हैं आलू का। तो यहाँ पे देखिए एक फ्राइंग पैन में मैंने दो चम्मच के करीब तेल गरम करने रखा है। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा इसके अंदर मैं डालूंगी एक छोटा चम्मच के करीब राई के दाने, आधा छोटा चम्मच इसके अंदर मैं ज़ीरा डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिए है थोड़ा सा साबुत धनिया सीड्स और इनको मैं अच्छे से क्रश करके डाल दूँगी। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। साबुत धनिया ज़रूर डालिएगा इस मसाले में, इससे जो टेस्ट है वो समोसे का बहुत ही अच्छा आता है। इसके बाद इसके अंदर मैं हरी मिर्ची डाल रही हूँ बारीक कटी हुई, एक हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के डाला है। और यहाँ पे मैं एक चम्मच के करीब ले रही हूँ अदरक कद्दूकस की हुई, तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। अदरक को आप वैसे आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इसके बाद मैं इसके अंदर प्याज डाल रही हूँ और यहाँ पे मैंने लिया है एक छोटा प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ। ये देखिए इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। प्याज भी आप चाहें तो स्किप कर सकते हो।
जो लोग प्याज अदरक नहीं खाते हैं वो इनको स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा सा प्याज सेक लिया है मैंने, इसका कलर चेंज नहीं करना है हमें। इसके बाद इसके अंदर एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च मैं डाल रही हूँ और साथ में ही आधा छोटा चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर डाला है। इसके बाद मैं एक चम्मच के करीब इसके अंदर गरम मसाले का पाउडर डाल रही हूँ।
इसके साथ साथ ही फ्रेंड्स इसके अंदर एक चम्मच के करीब अमचूर का पाउडर मैं डाल रही हूँ और इसको हम मिक्स कर लेंगे। खुशबू बहुत ही अच्छी आने लगी है इसमें से। और जैसे ही हम इसको मिक्स कर लेंगे, आंच को धीमा कर दीजिए और इसके अंदर डाल दीजिए आलू। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू लिए हैं और यहाँ पे मैंने पाँच से छः मीडियम साइज़ के जो आलू हैं उनको बॉईल करके इस तरीके से क्रश कर लिया है। इसको मिक्स कर लेंगे हम अच्छे तरीके से। मसाला डालने के बाद जो अब आँच है उसको कम कर दीजिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पकाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़े से मटर। तो यहाँ पे दो चम्मच के करीब मैंने मटर डाले हैं और इनको भी मिक्स कर लेंगे। ये फ्रोज़न मटर हैं। साथ में फ्रेंड्स मैं एक मसाला कूट रही हूँ, तो इसके अंदर मैंने दो लौंग ली है और पाँच से छः काली मिर्च ली है। इसको कूट के मैं इसके अंदर डालूँगी। ये फ्रेंड्स स्पेशली मैं करती हूँ, इससे जो है मसाला तीखा बनता है और फ्लेवरफुल बनता है। ये आप ज़रूर कीजिएगा, इससे टेस्टी बनेगा, बिल्कुल हलवाई स्टाइल के समोसे बनेंगे आपके। इसके बाद इसमें नमक डाल देंगे हम और इसको मिक्स करके थोड़ी सी देर के लिए पका लेंगे। फ्रेंड्स जो ये मैंने आपको लौंग और काली मिर्च कूटने के लिए बोला है, ये ज़रूर डालिएगा, इससे जो टेस्ट है इसका वो बहुत ही अच्छा आएगा। बिल्कुल बाज़ार जैसे आपको ये समोसे लगेंगे। एक बार अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसको ढक के हम पकाएंगे बिल्कुल धीमी आंच पे दो मिनट के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट मैंने इसको पका लिया है और बहुत ही टेस्टी खुशबू आ रही है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि समोसे का जो मसाला है बहुत ही स्वादिष्ट बना है। और इसके बाद मैं इसके ऊपर हरा धनिया डाल दूंगी। इस मसाले को हम एक बार और मिक्स कर लेंगे और गैस बंद कर देंगे। इस मसाले को हम ठंडा कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स जो है समोसे बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए डो ने अच्छे तरीके से रेस्ट ले लिया है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से जो है लचीली हो गई है। एक बार फिर से हम इसको गूंथ लेंगे और थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो समोसे आज अब मैं छोटे से और मिनी समोसे बना रही हूँ। तो मिनी समोसे बनाने के लिए जो हम हम लोई है वो भी छोटी-छोटी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने किचन फ्लोर को ही अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है और इसी पे आज मैं बनाना बता रही हूँ आपको। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा सा बेल लेंगे और इसके जो है छोटे-छोटे से हम डो निकाल लेंगे। ये देखिए छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे हम इसकी और इसको मैं आपको अभी बेल के बताऊँगी। तो samosa बनाने के लिए हमें जो है रोटी को पहले बेलना होगा और इसके बाद इसका हम आधा कर देंगे। तो एक रोटी से आपके दो समोसे बनेंगे। और मैं आपको आज बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से दो तरीके के समोसे बनाना बताऊंगी। मुझे बाज़ार के समोसे थोड़े कम पसंद आते हैं क्योंकि उसके अंदर मैदे की जो कोटिंग होती है वो बहुत मोटी होती है और मुझे वो पसंद नहीं आती है। तो यहाँ पे मैंने पतली रोटी बनाई है, इसको बीच में से काट लिया है
और मैं पतली कोटिंग वाले भी समोसे बताऊंगी आपको, और मोटी जो है परत वाले जैसे बाज़ार के होते हैं वो भी बताऊंगी। तो यहाँ पे मैं एक तरफ जो है ऑयल लगा दूंगी। ये देखिए कटिंग वाली साइड पे ऑयल लगा दीजिए, इसको इस तरीके से फोल्ड कीजिए। मसाला मैंने ले लिया है, ठंडा हो गया है। अब ये देखिए इस तरीके से हमने इसको पकड़ लिया है। इसके अंदर हम अच्छे से मसाला भरेंगे। एक से सवा चम्मच के करीब मसाला आप इसके अंदर भर लीजिए, ओवर मत भरिएगा नहीं तो पैक करने में दिक्कत होगी। अब जो है इसके बॉर्डर्स पे भी थोड़ा सा पानी हम लगा देंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड करके इसको चिपका लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी अच्छे से भरा हुआ आपका मिनी समोसा बनके तैयार हो गया है। देखने में इतना क्यूट लग रहा है। इसके बाद दूसरा samosa भी मैं इस तरीके से बना लूँगी। तो ये जो samosa है इसकी जो परत है ये बहुत ही पतली है और इसे खाने में आपके मसाला ज़्यादा आएगा मुंह में और स्वादिष्ट लगेगा खाने में। काफ़ी सारे लोग हैं उनको ऐसा लगता है कि मैदा बहुत ज़्यादा होता है ऐसी चीज़ों में, तो मैंने यहाँ पे पतली कोटिंग वाले जो है समोसे बनाए हैं। ये देखिए दूसरा भी हम इस तरीके से पैक कर लेंगे। साइड्स को पहले फोल्ड करना होगा आपको, ये देखिए इस तरीके से, और उसके बाद आप पूरे समोसे को चिपका लीजिए। एक फोल्ड लिया है आगे की तरफ मैंने, ये देखिए इस तरीके से आपका ये samosa तैयार है। तो ये तो हो गए पतली कोटिंग वाले समोसे। अभी हम मोटी कोटिंग वाले जो है जो नॉर्मल मार्केट में मिलते हैं वो भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी मोटी रोटी बे-, बेलूँगी। जैसे आपका पराठा होता है ना, उससे थोड़ी सी पतली आप रोटी बेलिएगा। अभी मैं आपको दिखाऊंगी, देखिए। तो ये मैंने बेल ली है और थोड़ी सी बड़ी बेली है। जितनी आप बड़ी रोटी बनाओगे उतना ही आपका बड़ा samosa बनेगा। तो ये थोड़ा सा मोटा है और इसको हैंडल करना आसान है। पतली कोटिंग वाले जो समोसे हैं उनको जो है हैंडल करना मुश्किल होता है थोड़ा सा। ये थोड़ा स्टडी होता है क्योंकि मोटा है थोड़ा सा, तो लुढ़कता नहीं है, बहुत ही आसानी से पैक हो जाता है। ये देखिए थोड़े से बड़े समोसे बने हैं और थोड़ी सी जो कोटिंग है बिल्कुल बाज़ार जैसी मोटी है इनकी। वैसे आप चाहो तो इससे भी मोटी कोटिंग कर सकते हो। मैं कहूँगी कि अगर आप बिगिनर हो तो आप जो है रोटी मोटी बेलिएगा, क्योंकि पतली रोटी से आपके जो फटने का डर रहेगा समोसे के। जैसे जैसे आपको आता जाए आप जो है पतला कर सकते हो कोटिंग को। तो यहाँ पे देखिए समोसे हमारे तैयार हैं और मैंने ऑयल भी गरम कर लिया है मीडियम आंच पे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे गरम नहीं करना है। और ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है ये samosa. तो इसको अभी हम फ्राई कर लेते हैं समोसे को। और ये देखिए एक साथ समोसे आप बना लीजिए पहले सारे, उसके बाद आप फ्राई कीजिएगा। एक एक samosa फ्राई करने मत बैठिएगा, नहीं तो वो क्रंची भी नहीं बनेंगे और जो है देर भी बहुत ज़्यादा लगेगी। तो ये देखिए मैंने समोसे डाल दिए हैं इसके अंदर एक एक करके। बहुत सारे समोसे एक साथ आप फ्राई कर सकते हो और बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको इसको फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे आप इसको फ्राई मत कीजिएगा, नहीं तो अंदर से तो कच्चा रह जाएगा और कुरकुरा बिल्कुल भी नहीं बनेगा samosa. और थोड़ी सी देर रखने पे ही आपका जो samosa है उसका क्रंच ख़त्म हो जाएगा बिल्कुल ही।
ये देखिए, इनका कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई किया है और ये देखिए क्रंची लग रहा है, कुरकुरा लग रहा है। अब हम जो ये समोसे हैं इनको निकाल लेते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस आपके कुरकुरे बिल्कुल हलवाई स्टाइल के समोसे बने हैं। और फ्रेंड्स, आप भी मेरे को बना के ज़रूर बताइएगा। इंस्टाग्राम पे आप चाहें तो मुझे पिक्चर्स भी शेयर कर सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स का भी रिप्लाई करती हूँ, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके भी बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट कौन सी आपको रेसिपी देखनी है। दिवाली पे भी बहुत सारी रेसिपियाँ मैं बनाने वाली हूँ, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए हमारे हलवाई स्टाइल के कुरकुरे और क्रंची समोसे बनके तैयार हैं। आई होप आपको रेसिपी पसंद आएगी। ये देखिए मैं एक खोल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए लेयर कितनी पतली है और समोसे में जो मसाला है वो भरपूर अच्छे से भरा हुआ है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी को और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक का बटन क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स, इसके अलावा और भी टेस्टी डिलीशियस केक्स की, स्नैक्स की, चॉकलेट्स की, सब्जियों की रेसिपीज़ देखनी है तो मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई हैं, प्लेलिस्ट भी बनाई है, ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कीजिएगा।